Okay hey what's up guys, welcome back to जी। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर हम लोग, दोस्तों मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप लोग अगर ये पता करना चाहते हैं कि आपके Aadhaar card से यानी कि आपके नाम पर कितना sim card खुला है, तो अभी तक वो पॉसिबल नहीं था। यानी कि मैं वो वीडियो कुछ महीने पहले बनाया था, लेकिन आज वाले इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग बहुत ही आसानी से ये पता कर पाएंगे कि आपके नाम पर कितने sim card खुले हुए हैं या फिर कितने sim card एक्टिव है, क्या आपके नाम पर कोई फेक sim card भी चल रही है, सब चीज़ों को डिटेल, साथ ही में आपके आईडी पर कितने sim card खुले हैं वो सबकी डिटेल यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ मैं करके बताने वाला हूँ। दोस्तों ये कोई ट्रिक या फिर कोई फेक तरीका नहीं है, यहाँ पर आपको मैं बता देना चाहता हूँ क्योंकि ये एक गवर्नमेंट द्वारा पोर्टल प्रोवाइड करवाया गया है, लॉन्च किया गया है, यानी कि एक वेबसाइट को लॉन्च किया गया है भारत सरकार द्वारा, और इसके ज़रिए आप लोग यहाँ पर बहुत ही आसानी से आप लोग पता कर पाएंगे कि आपके आईडी पर कितने sim card activate हैं या फिर कितने sim card चालू हैं। तो चलिए दोस्तों इस वाले वीडियो को हम शुरू करते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। लेकिन दोस्तों उससे पहले बताते हैं कि अगर आपको इस वीडियो से काम हो जाता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही में बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि आपको आने वाली नई नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ओके, तो गाइस हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और अब चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको क्रोम ब्राउजर पे। क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि कोई भी वेबसाइट होती है तो वो गूगल पे या फिर क्रोम पे या फिर ऐसे इस टाइप के ब्राउजर पे ही ओपन होती है। तो हम लोग यहाँ पर ओपन करते हैं क्रोम ब्राउजर को। और दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो चीज़ें होने वाली है, आपको आपके पास एक मोबाइल नंबर रहना चाहिए जो कि आपके आईडी पर खुली हो, यानी कि जो कि आपके आधार से आपने लिया हो या फिर जैसे मतलब आपकी आईडी पे वो सिम नंबर होना चाहिए, उसी पे आपको एक ओटीपी आएगा, उसके बाद ही ये सब चीज़ें आपको पता चल पाएगा। तो जैसे मैंने अपने आईडी पर एक अपना sim card लिया है, उसके ज़रिए मैं करके बताने वाला हूँ और अभी मैं आगे बताने वाला हूँ कि क्या क्या चीज़ें इसमें होने वाली है। तो पूरा आप लोग जो मेरी बातों को ध्यान से सुनिए, वीडियो को स्किप कर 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 देखोगे तो थोड़ा सा समझ में आएगा और नहीं समझ में आएगा तो बाद में आप लोग कमेंट करोगे। तो क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद हम लोग को यहाँ पर सर्च करना है, यहाँ पर ये वाला एक लिंक, ये जो लिंक है मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, बाकी आप नोट भी कर सकते हैं T A F C O F dot ऐसे करके D G telecom dot G O V dot in. और उसके बाद जो पहली वेबसाइट है आप लोग देख पा रहे होंगे टैफ कॉप कंज्यूमर पोर्टल, तो इस पर हम लोग को क्लिक कर लेना होगा। तो गाइस जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इसका इंटरफेस है और ये बेसिकली इसी काम के लिए ही बनाया गया है कि एक आदमी के नाम पर कितना सिम चालू है, बस उसी को पता करने के लिए ये पोर्टल बनाया गया है और ये भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। इधर आप लोग दूर इधर आप लोग जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ये डॉट देखिए भारत दूर संचार, यानी कि इंडिया का ये टेलीकॉम कंपनी के द्वारा ये प्रोवाइड करवाया गया है। और आपको मैं बता दूं कि ये हंड्रेड परसेंट सेफ और हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। अगर आपके नाम पर जो भी sim card खुली हुई आपके आईडी पर जितनी भी, सबका सब यहाँ पर शो कर देगा। और अगर आपका उसमें से नहीं है, कोई दूसरा लगता है कि ये नंबर आपने नहीं खुलवाया है, तो आप उसको ब्लॉक भी करवा सकते हैं, यानी किसी यानी कि कोई अगर फ्रॉड करके आपके नाम पे सिम चला रहा है तो आप उसको बंद भी करवा सकते हैं यहाँ से। तो चलिए अब मैं बताता हूँ क्या करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिख रहा है इंटर योर मोबाइल नंबर, इसमें आपको क्या करना है गाइस, अभी आपके पास फिलहाल में कोई एक जो मोबाइल नंबर हो और वो आपकी आईडी पर हो, यानी कि आपके नाम से खुली हुई हो, वो तो आपको पता होगा। तो उस वाले मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करना है और रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं करता हूँ, उसके बाद में इसके आगे की चीज़ें आपको बताता हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैंने अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर लिया है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद हमें जस्ट रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। और गाइस जैसे आप ओटीपी पर क्लिक करोगे, यानी कि रिक्वेस्ट ओटीपी पर, आपके सामने नया पेज आएगा और यहाँ पर ओटीपी डालने के लिए कहेगा। उसके बाद हमें वैलिडेट पे क्लिक करना रहेगा। एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको और बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो ओटीपी है वो कभी-कभी चार मिनट पाँच मिनट बाद भी आता है, तो थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। हम लोग को आ गया, देखिए ऊपर मैसेज भी शो हो रहा है। चलिए हम क्लिक करके देख लेते हैं इसको। तो यहाँ पर जो हम लोग का ओटीपी है वो है तिरासी बासठ चौंतीस। तो यहाँ पर हम इसको एंटर कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमने अपना ओटीपी इंटर कर लिया है और ओटीपी इंटर करने के बाद दोस्तों हमें यहाँ वैलिडेट पे क्लिक करना है। अगर आपका ओटीपी नहीं आता है तो आप रिसेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो हमारा आ गया, चलिए हम वैलिडेट पे क्लिक करते हैं। जैसे हम वैलिडेट पे क्लिक करेंगे दोस्तों, अब यहाँ पर आप लोग देखिए सबसे मेन चीज़ और सबसे जो मैंने अभी आपको बताया है अभी तक, यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं list of mobile number which are register on your IDs, यानी कि यहाँ पर अगर आपके आईडी पर जितने भी मोबाइल number link होंगे या फिर रजिस्टर होंगे, खुले होंगे आपके आईडी से, वो सभी की सभी यहाँ पर लिस्ट दिखाई देगी। अभी मेरे आईडी पर सिर्फ एक सिम चालू है जो कि अभी मैंने इंटर किया है, उसी पर ओटीपी, तो वो वाला नंबर शो नहीं करेगा। बाकी अगर और सारी सिम्स इस पे मेरे आईडी पे खुली रहती तो यहाँ पर वो सब की सब दिखाई देती और मैं उसके सामने कुछ इस तरीके से रिपोर्ट का ऑप्शन भी आता है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग रिपोर्ट भी कर सकते हैं यहाँ पर कुछ लिख कर। और आपको मैं बता दूं कि अगर आपके आईडी पर यहाँ पर जो बहुत सारे मोबाइल number link रहेंगे तो पूरी की पूरी मोबाइल नंबर जितना भी खुला हुआ है आपके आईडी पे सबका लिस्ट दिखाई देगा, यानी कि सबका सब नंबर यहाँ पर शो होगा। अभी ये वाले जो मेरा नंबर है, यानी कि मेरे आईडी पे सिर्फ एक सिम खुला है, इसी वजह से नहीं दिख रहा है क्योंकि उसी वाले sim card का अभी मैंने नंबर यूज किया, उसी पे ओटीपी आया है। तो इस तरीके से आप लोग बहुत ही आसानी से पता कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर शर्त यह है कि आपके पास एक sim card ऐसा होना चाहिए जो आपकी आईडी पे खुला हो, उसके बाद आप पता कर पाएंगे कि आपके आईडी पर कितना सारा sim card और खुला है। क्योंकि ये गवर्नमेंट द्वारा प्रोवाइड किया गया वेबसाइट है दोस्तों, तो ये हंड्रेड परसेंट सेफ है और वर्किंग भी है, इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो ये उम्मीद करते हैं कि मैंने यहाँ पर आपको पूरी कंप्लीट जानकारी दी है कि कैसे क्या चीज़ करनी है और कहाँ पर आपका क्या चीज़ें शो होने वाली है। तो चलिए हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक से कमेंट कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय एंड thank you.